Hello my all YouTube family, good morning. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ। कल से तबीयत आज मेरी थोड़ी ठीक है तो मैंने अपना हालचाल बता दिया आप सभी को। और अभी तक मेरा बेड जो है इसी तरह से पड़ा हुआ है। अभी साढ़े आठ बज चुका है और मैं अभी कुहू को मुझे खाना खिलाना था तो मैंने सोचा कि चलो अब मच्छरदानी खोल के हटाती हूँ ताकि अच्छे से बैठ के इसको खाना खिला दूँ मैं। तो अभी इसको खाने के लिए मैंने चाय और रोटी मतलब तैयार किया है। चाय मैंने सुबह बनाया था तो उसी में से थोड़ा सा रखा था और अभी रोटी मैंने बनाया है नाश्ते में, तो वही रोटी आधा मैं लेकर के चाय में मतलब डाल करके और रख दी हूँ कि अच्छे से मतलब मुलायम हो जाए रोटी। और यहाँ पे मच्छरदानी और ये बेडशीट वगैरह जो है वो मोड़ ले रही हूँ, कंबल ये सब। आप लोग सोच रहे होंगे ना अभी तक हम लोग कंबल मतलब यूज़ करते हैं, तो हाँ यहाँ का मौसम उस तरह से है ही कि अभी हमें कंबल की ज़रूरत पड़ती है, तो इसीलिए मैंने कंबल को अभी बाहर ही रखा है। और वैसा नहीं है कि रात भर ओढ़ते हैं हम लोग इसको, लगभग ना जब भोर का टाइम होता है ना, सुबह का समझिए तीन, उस टाइम पे ऐसी ठंड लगती है कि कंबल ओढ़ने की ज़रूरत पड़ती है। नहीं तो वो जो आता है ना एक वुलन वाला कंबल, जो मेरे पास दो ठो है, तो वही वाला हम लोग पतला वाला उसी को ओढ़ते हैं रात भर। बाकी रात में फ़ैन नहीं चलाते, दिन में थोड़ा बहुत चलाते हैं, गर्मी लगती है दिन में, लेकिन रात में बिल्कुल भी नहीं लगती, तो रात में नहीं चलाते। रात में हमें कंबल की ज़रूरत पड़ती है। तो जैसे ही मैं कंबल ये सब मोड़ रही थी, मेरे हस्बैंड गए थे मेरा दवा लेने के लिए, तो वो आ चुके थे, तो फिर उनको नाश्ता देना था, तो मैं उनको नाश्ता दी और वो और कुहू दोनों ने साथ में ही नाश्ता कर लिया। मैं कुहू को चाय रोटी खिला रही थी और वो अपना नाश्ता किए। उसके बाद हस्बैंड चले गए, तो फिर मैंने सोचा कि अब बेडशीट वगैरह सारा कुछ ठीक कर लूँ, फिर पोछा लगाना है। और अभी मैं नहाई भी नहीं हूँ, पूजा करूँगी आज, थोड़ा ठीक लग रहा है तो सोच रही हूँ पूजा पाठ कर लूँ। थोड़ी सी आदत बन गई है ना, तो अभी पूजा नहीं कर रही हूँ ना तो थोड़ा अजीब सा लग रहा है। बाकी हर दिन पॉसिबल नहीं हो पाता है, कोशिश करती हूँ कि जितना मतलब जिस जिस दिन हो सके संभव हो कर पाना तो उस दिन मैं करूँ। अभी दो तीन दिनों से छूट भी गया है, तबीयत ठीक नहीं रहती है ना तो काम तो टाइम पे हो ही नहीं पाता और काम नहीं हो पाता तो पूजा पाठ भी सब आ, मतलब छूट ही जाता है। तो इस वजह से आज ठीक लग रहा था तो सोचा मैंने सुबह में ही कि नहीं आज पूजा करूँगी, थोड़ा लेट भी होगा तो कोई बात नहीं। थोड़ी कमज़ोरी भी मुझे हो गई है, ऐसा मुझे अंदर से फील हो रहा है। और मतलब मुझे ना ऐसा लगने लग रहा है, चक्कर के जैसा आने लग रहा है कभी-कभी, तो मतलब मुझे समझ में आ जाता है कि हाँ मुझे कमज़ोरी हो चुकी है। और पता नहीं ऐसा मेरे साथ इतना क्यों होता है, इतना जल्दी जल्दी मुझे कमज़ोरी होता है कि मैं खुद भी सोचती हूँ कि पता नहीं क्या है, अंदर कुछ कमी तो नहीं है ऐसा, मतलब कभी कभी टे, टेंशन होने लगता है कि ऐसा क्यों होता है।
तो बस यहाँ पर ना सारा बेड ठीक कर लिया मैंने और कुहू को तो खिला ही दिया है, ज़्यादा वैसे नहीं खाई, पाँच छः चम्मच उसने खाया है चाय रोटी। और अभी तो थोड़ा देर के लिए रहेगी, बाद में मैं नहा वहा लूँ, उसके बाद इसको दूध दूँगी। और ये देखिए मैं ना छोटा वाला ये आईना कुहू, जो मेरे पास एक रेड कलर का आईना था, छोटा सा था, वो मैंने लिया था यहाँ पे लगभग तीस या चालीस में, जो कि हमारे यहाँ बीस रुपए में मिलता है। तो वो कुहू ने परसों ही तोड़ दिया था संडे को तोड़ा था। तो संडे को तोड़ी थी तो उसके पापा मार्केट जिस समय जा रहे थे उससे पहले ही तोड़ी थी तो फिर गए थे तो लेकर ये वाला आए। और मैं क्या ही बताऊँ, ये आईना ना जो है मतलब हमारे यहाँ इसको ज़्यादा से ज़्यादा चालीस या पचास रुपए में मिल जाता, लेकिन यहाँ पे ये दो सौ का मिला है। <laughs> जब इन्होंने मुझे दाम बताया तो मैं ना हिल गई बिल्कुल। मैंने सोचा था कि बड़ा आईना खरीदूँगी, लेकिन जो इसका दाम सुना मैंने ना, तो अब मेरी हिम्मत ही नहीं हो रही है कि बड़ा आईना लूँ। तो फिर सारा वो जो रूम है बेडरूम सब कुछ आ, मैंने क्लियर कर दिया है साफ़ सुथरा करके और कुहू वहाँ पे अभी टीवी देख रही है। बाकी ये इस वाले रूम में कुछ करना है नहीं, ज़्यादा सामान तो है नहीं, बस बेडशीट को ठीक करूँगी। हस्बैंड सुबह में यहाँ पे बैठ के पढ़ाई कर रहे थे तो थोड़ा बहुत इधर हो जाता है, इधर उधर हो जाता है, तो बस इसको ठीक कर लूँ। उसके बाद झाड़ू मैंने अभी एक घंटे पहले किया है, तो अभी झाड़ू नहीं करना, बिल्कुल भी गंदा नहीं है। बस उस वाले रूम को झाड़ू कर दूँगी क्योंकि कुहू उसमें खेल रही थी तो थोड़ा सा गंदा करी है। और उसको झाड़ू करने के बाद फिर पोछा लगाना है मुझे। और आज मेरा हाथ का दर्द जो है वो थोड़ा ठीक है, वो इसलिए क्योंकि कल मैं ना आ, काम बहुत कम करी हूँ। कल बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब था, इस वजह से कल मैंने कोई वीडियो भी नहीं बनाया है, तो इस वजह से आज थोड़ा सा हाथ में दर्द जो है वो कम है। कपड़े भी नहीं धोई थी कल, पोछा लगाई थी बाकी, और बहुत सारे काम ऐसे थे जिसको मैंने स्किप कर दिया था। बस नॉर्मल जो जिसके बिना मैं नहीं, मतलब जो जो काम किए बगैर नहीं रहा रह सकती वो सारा काम किया, बाकी सब छोड़ दिया था। इस वजह से हाथ में थोड़ी आज दर्द कम है। रात में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था, मतलब इतना हो रहा था कि लग रहा था कि मैं रोने लगूं, लेकिन रोई नहीं हूँ, अंदर अंदर से मतलब रोना आ रहा था। बाकी ये जो अभी सुबह का समय जब मैं उठती थी ना तो बहुत ज़्यादा दर्द होता था, ऐसा लगता था कि हाथ ना थोड़ा भी हिलाऊं नहीं, फिर भी कोशिश करती थी इधर उधर इधर उधर करते करते आधा घंटा हाथ में देती थी, तब जा कर के थोड़ा सा फ्री होता था कि मतलब धीरे धीरे काम करना शुरू कर सकूं। तो आज तो वैसा नहीं है, आज लगभग ठीक था, थोड़ा बहुत घुमाने में इधर उधर दर्द हो रहा था, बाकी ठीक था। तो आज अच्छा लगा, तो मैंने सोचा आज सारा काम कंटिन्यू रखते हैं। उसके बाद मैं ना नहा नहाने चली गई थी पोछा लगाने के बाद। उसके बाद मैंने नहा कर आके पूजा किया और कुहू आज अभी नहीं नहाई है, इसको नहलाऊँगी। थोड़ा सा लेट से, मुझे ही लेट हो गया था नहाने में और ज़्यादा लेट नहीं करना चाहती हूँ खाना खाने में मैं, क्योंकि अभी थोड़ा सा कमज़ोरी है, जितना खाना पीना लेट करूँगी उतना कमज़ोरी और ज़्यादा होगा। तो पूजा करने के बाद ना फिर मैं किचन में आई और ये मेरे हस्बैंड दवा लेकर के आए हैं। ये आयरन और कैल्शियम है और ये पता नहीं क्या है, मुझे नहीं मालूम। ये आयरन और कैल्शियम पहले भी मैंने खाया है बहुत बार, तो या मुझे मतलब इसके, इसको देख के पता है कि मैं ये आयरन और कैल्शियम है, बाकी ये जो दो मतलब है ना, दो ठो, वो पता नहीं है क्या है। तो अभी मैं दवा खा लेती हूँ, नाश्ता कर लिया है मैंने। थोड़ा देर आराम भी करूँगी दवा खा करके, क्योंकि दवा खाने के बाद थोड़ा देर आराम करना चाहिए। तो बस इसीलिए उसके बाद ना अभी खाना भी बनाऊँगी। और अभी कपड़ा नहीं धोया है, अभी कपड़ा धोना मुझे बाकी है, लेकिन कपड़ा धोने में मुझे बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है, इसीलिए मैंने सोचा कि ना आज कपड़ा मैं नहाने के बाद ही धोऊँगी। देखती हूँ, कोशिश करूँगी, क्योंकि मैं भीग जाती हूँ ज़्यादातर, ज़्यादा कपड़े रहते हैं ना तो धोने में, इसीलिए मैं ना नहाने से पहले धोती हूँ, लेकिन आज मैं नहाने के बाद धोऊँगी, अच्छे से संभल के धोऊँगी। हालांकि कपड़े ज़्यादा हैं, लेकिन फिर भी अभी मैं धोऊँगी नहाने के बाद ही। तो कपड़ों को सारा मैंने भिगो दिया है फूलने के लिए और मैंने पानी भी चढ़ा रखा है गर्म होने के लिए, कुहू को नहलाना है।
तो अभी ना लगभग हर दिन का रूटीन ऐसा बन गया है कि 11 बजे तक सारे काम ख़त्म हो जाते हैं, खाना बनाना बस बचता है, जो कि मैं 12 बजे के बाद से ही शुरू करती हूँ, क्योंकि हम लोग का जो लंच होता है वो 2 बजे के बाद से ही होता है। तो मैं 12 बजे के बाद से खाना बनाती हूँ ताकि अभी खाना जो है गर्म रहे, क्योंकि यहाँ का मौसम अभी ठंडा वाला ही है तो ठंडा खाना अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं लेट से बनाती हूँ।
और पानी
पानी गर्म हो गया था तो मैं कुहू को लेके गई थी नहाने के लिए। तो अभी इसको एक दिन पहले ही मैंने इसका हेयर वॉश किया है, तो आज तो नहीं किया, बस ऐसे ही बाल बिना भिंगाए इसका मैंने नहलाया है आज। और अभी भी पानी गर्म करके ही नहाना पड़ता है यहाँ पे, मौसम उस तरह से है अभी कि पानी ठंडा से बिल्कुल नहा ही नहीं सकते। तो तीनों लोग हम लोग जब भी नहाते हैं तब पानी गर्म करके ही नहाते हैं, क्योंकि इतना ठंडा पानी भी रहता है ना, जैसे होता है ना कि बोरिंग का पानी तुरंत मिले तो थोड़ा गर्म रहता है, लेकिन यहाँ पे पानी जमा वाला रहता है, सप्लाई वाला आता है तो वो तो पानी काफ़ी टाइम का रहता है तो ठंडा ही रहता है। और ठंडे मौसम में ठंडा पानी से नहाओ तो और भी ज़्यादा ठंडा लगता है, इसलिए पानी गर्म करके ही नहाना पड़ता है। तो कुहू को नहलाने के बाद अभी मैं इसको चोटी भी बना दे रही हूँ, क्योंकि अभी थोड़ा सा ना ये थोड़ा सा मतलब ये हुई है कि हाँ बना दो, नहीं तो फिर क्या है कि बनवाती ही नहीं है, कितना भी इसका बाल बनाऊँ नहीं बनवाती। तो थोड़ा सा इसको किसी तरह से फुसलाया है मैंने, तो मैंने बोला कि दो चोटी भी बना देती हूँ। तो बस अभी इसका, इसका भी आजकल यही हो गया है कि दो चोटी ही बनवाती है, एक चोटी बनवाती ही नहीं है। किसी तरह से मैं कभी कभार सोचती हूँ कि एक चोटी बना भी दूँ तो नहीं, खोल के फेंक देती है, फिर बोलती है दो चोटी बनाओ। तो बस मैंने यहाँ पे बना दिया है इसको और बस रेडी हो गई है। और ये भी अपना टीवी में लगी रहेगी, बाकी का काम मैं करने चलती हूँ।
और दवाई खाने के बाद ना कैल्शियम वाला दवाई जब कैल्शियम आयरन हम खाते हैं, अगर अंदर से कमज़ोरी हो ना तो नींद बहुत ज़्यादा आती है और मुझे वही अभी हो रही थी। हमको, मुझे मतलब ना आ, एक या डेढ़ घंटा हो चुका है अभी दवा खाए तो एकदम से कमज़ोरी जैसा लग मतलब नींद बहुत ज़्यादा लग रहा है, लग रहा है सो जाऊँ, लेकिन अभी खाना बनाना है तो वो भी ज़रूरी है क्योंकि टाइम होने चला है तो खाना बनाना ही है। तो बस यहाँ मैंने चावल चढ़ा दिया है बनने के लिए इधर, और ये है तुरई, तो इसका सब्ज़ी बनाना है। अगले संडे मैं गई थी तो लेकर आई थी, इस बार हस्बैंड गए तो फिर से वही लेकर आ गए हैं। तो मैं भूल गई थी रात में, तबीयत ठीक नहीं था मेरा, तो ना तो मैंने चना डाला ना चना दाल डाला इसमें डाल के बनाने के लिए। तो फिर क्या है ना कि इसको ज़्यादा टाइम रखूँगी तो फिर इसका सब्ज़ी भी सही नहीं लगेगा, इसलिए आज बनाना ही पड़ेगा। दो तीन दिन हो गए लाए हुए। तो फिर मैंने सोचा कि आलू ही डाल के बना लेती हूँ, क्योंकि बिना आलू या चना ये सब के इसका सब्ज़ी फिर अच्छा नहीं लगता है। तो फिर मैं यहाँ आलू के साथ ही इसको बनाऊँगी। और मेरे पास जो आलू भी है ना वो छोटे-छोटे आलू हैं, तो वो मैं छील भी नहीं, मतलब छीलने लायक नहीं है, तो बस छिलका के साथ ही मैं उसको काट ले रही हूँ। और ये मतलब आलू ना छिलका के साथ में भी अच्छा लगता है सब्ज़ी कभी-कभी खाने से, तो मैंने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, छिलका के साथ में ही बनाती हूँ। और जैसे ही इधर मैंने खाना बनाना शुरू किया, उस तरफ पानी भी खुल गया था सप्लाई वाला। मैं तीन चार बार पहले जाके चेक करी थी तो नहीं चल रहा था, तो मुझे लगा कि पानी आज नहीं चलेगा, लेकिन फिर अभी जाकर देखा तो पानी चल रहा है। तो उस तरफ अभी मुझे पानी भी भरना है, इधर खाना भी बनाना है, तो दो दो काम एक साथ देखने पड़ेंगे मुझे अभी, क्योंकि पानी का जो अभी प्रेशर है वो स्लो है, तो पता नहीं कल पानी आएगा नहीं आएगा, तो वो भी एक डाउट है। इसलिए जितना मतलब पॉसिबल हो सके पानी भरना है। और मैंने कपड़े भी भिगो के रखे हैं, तो कपड़े सारे धो के जल्दी से डालने होंगे, ताकि जितना पानी मुझे कपड़े धोने में लगे वो स, मतलब जो अभी पानी चल रहा है उससे हो जाए। और कपड़ा धोने के बाद मैं पूरा जितना पानी है सारे बर्तन में अच्छे से भर लूँ, ताकि कम ना हो पानी अगर कल ना, ना भी चले तो। तो यहाँ पे पानी का दिक्कत इसी तरह से हो जाता है, मतलब आज पानी चल रहा है ना तो हमको यही सोच के हम लोग को भरते हैं कि ये मतलब फुल कर लेना है सारा डब्बा बाल्टी जो भी है, क्योंकि कल पानी आएगा नहीं आएगा इसका कोई भरोसा नहीं रहता है, हर एक दिन यही डर रहता है। और यहाँ पे पानी का कोई सुविधा नहीं है, कहीं भी आसपास कोई नल या कोई भी मोटर वगैरह कुछ भी नहीं है। जो है अगर आया तो सही, नहीं आया तो फिर कहीं से हम लोग कुछ नहीं कर सकते। इसलिए जितना पानी चलता है, जितना टाइम चलता है, उतना टाइम में काम को निपटा लेते हैं और बाकी जो बचता है उतना पानी भर के रख लेते हैं।
तो यहाँ पर मैं इधर मैं सब्ज़ी भी बना रही थी और कपड़े भी धो रही थी, इसलिए मैंने अपना दुपट्टा भी रख दिया है। कपड़े धो रही थी उधर और बार बार ला के यहाँ पे सब्ज़ी भी चला रही थी, बना रही थी। तो इस समय दिमाग ना मेरा थोड़ा सा दो तरफ़ बटा हुआ रहता है ना तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है मुझे। मैं भूल, मुझे भूलने का ज़्यादा बीमारी है, मैं बहुत जल्दी जल्दी बातें भूल जाती हूँ। तो बीच में क्या हो गया ना कि सब्ज़ी थोड़ी सी लग गई, आलू और प्याज जब मैं भून रही थी उस समय थोड़ा सा मुझे लेट हो गया, दिमाग में रहा ही नहीं कि मैं उधर सब्ज़ी चढ़ाई हूँ। तो थोड़ा सा ज़्यादा सब प्याज जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा लग गया तो फिर मुझे याद आया तो मैं दौड़ के आई। लेकिन ज़्यादा नहीं लगा था, थोड़ा लगा था, सब्ज़ी ख़राब होने लायक नहीं था। तो बस यहाँ पर ना मैं आलू को भून करके और मसाले सारे भूनने के बाद यहाँ पे तुरई डालती हूँ। इससे क्या है ना कि मसाला अच्छे से भून जाता है, कच्चापन नहीं रहता मसाला का। और फिर तुरई जो है वो भी आराम से गल जाती है। तुरई का छिलका जो ऊपर वाला होता है ना वो मैं नहीं हटाती, बस ऊपर से जो एक पतला लेयर होता है ना वही मैं हटाती हूँ, क्योंकि ये सॉफ्ट वाला रहता है, आराम से गल जाता है तो सही रहता है। तो बस यहाँ पे सब्ज़ी बन करके हो गया है मेरा रेडी और चावल तो बन ही गया है तो आज सब्ज़ी और चावल ही रहेगा। कभी कभी क्या है ना, घर का खाना भी खाना चाहिए, <laughs> जैसे हम गाँव में रहते हैं तो जब घर का तुरई मिलता था तो ऐसे ही हम लोग करते थे सब्ज़ी ना के साथ में चावल। दाल नहीं भी रहे तो चलता है अच्छा लगता है खाने में। तो बस इसीलिए मैंने चावल और दाल मतलब सब्ज़ी बनाया है और बाकी टमाटर और प्याज का सलाद बना लूँगी। उसके बाद बर्तन पड़ा हुआ था तो सारे सारे बर्तन को लगा दी हूँ और सारा पानी जितना भी भरना था बाल्टी डब्बे में सब मैं भर लिया। उसके बाद सारे कपड़े धो के रखे हुए थे तो अभी मैं सब कपड़ों को डाल ले रही हूँ। उसके बाद थोड़ा देर आराम करूँगी क्योंकि नींद बहुत ज़्यादा आ रहा था और सिर में दर्द भी मेरा शुरू हो गया था। मतलब अभी जो मेरा तबीयत है वो थोड़ा सा ख़राब वाला हो गया था तो मैंने सोचा कि फटाफट सब कपड़े डाल दे रही हूँ, थोड़ा मौसम सही है तो इधर कपड़ा सूखते रहेगा और मैं थोड़ा सा आराम कर लूँगी। उसके बाद खाना भी हम लोगों को खाना है। अभी हम लोगों ने कोई मतलब मैं या मेरे हस्बैंड अभी खाना हम लोग नहीं खाए हैं तो खाना भी खाएँगे। और आज के ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। उम्मीद करती हूँ आज का ब्लॉग आप सभी को अच्छा लगा होगा।